नमस्कार, मैं डॉक्टर रजनीश कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं, जून 2024 UGC NET एनटीए ने अपने एप्लीकेशन फॉर्म को जारी कर दिया है और साथ में चौवन पेजों की एक बुलेटिन पीडीएफ भी उसने जारी किया है और हमने इस पर पहले भी वीडियो बनाया हुआ था और दोबारा जब मैं इस पीडीएफ का अध्ययन किया तो मुझे कुछ और पॉइंट्स दिखाई दिए जिससे कि मुझे लगा कि आप सभी से चर्चा करना चाहिए। और बहुत सारे विद्यार्थियों ने कमेंट भी किया था कि सर फॉर्म को कब से अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि जब वो एमए कर रहे हैं या फिर एमए के किस सेमेस्टर में है तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो इस चीज़ को लेकर भी इसमें क्लियर किया गया है, पूरा मैं बताऊंगा। और एक जो मैं बात कर रहा था कि न्यूज़ में फोर्थ ईयर जो भी ग्रेजुएशन में सीबीसीएस पाठ्यक्रम लागू किया गया है तो उन विद्यार्थियों को भी इस बार मौका दिया जा रहा है कि वो फॉर्म भर सकते हैं, तो उनकी क्या क्राइटेरिया है इसके ऊपर बात करेंगे। और तीसरा जो महत्वपूर्ण बिंदु है कि सर्टिफिकेट की validity क्या है, ठीक है, एक साल है, दो साल है, तो इन दोनों पर चर्चा करेंगे। मेरे ख्याल से अभी तक इस फॉर्म को लेकर ये तीनों बिंदु काफ़ी महत्वपूर्ण है और एक तरीके से नए इसको रूप में लिया जा सकता है। ठीक है, तो देखिए कैटेगरी, जैसा कि मैंने बता दिया था कि तीन कैटेगरी में फॉर्म भरा जा रहा है, category one, category two, category three. इसमें बताया गया है कि जेआरएफ, असिस्टेंट प्रोफेसर और पीएचडी के लिए फॉर्म भरना है। और यहाँ पर एक चीज़ बताई गई है कि फॉर एडमिशन टू पीएचडी, ध्यान से इसको देखना है आपको, for admission to PhD the marks obtained in the NET by the candidate in category two and category three will be valid for a period of one year. यानी कैटेगरी टू और कैटेगरी थ्री में जो भी विद्यार्थी पीएचडी के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं और उनके जो भी मार्क्स हैं अब वो एक साल के लिए क्या होंगे, वैलिड होंगे। ठीक, यहाँ पर लिखा गया कि जब से रिजल्ट जारी किया जाएगा उसके एक वर्ष तक ये सब वैलिड होगा। ठीक है ना, तो एक वर्ष के अंदर आपको पीएचडी में एडमिशन ले लेना है। ठीक है ना, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। और यहाँ पर बताया भी गया है कि जो जेआरएफ हो जाएंगे उनका तो मान लीजिए कि पीएचडी प्रोग्राम इंटरव्यू बेस पर होगा। यहाँ पर पॉइंट को देखिए, JRF qualified candidates are admitted into the PhD program based on interview as per UGC regulation 2022 के आधार पर इनका सिर्फ इंटरव्यू होगा। लेकिन जो विद्यार्थी कैटेगरी टू में आ रहे हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आ रहे हैं और पीएचडी के लिए आ रहे हैं, ये इसी परीक्षा के माध्यम से एंट्रेंस देंगे। और एंट्रेंस में इनका जो क्राइटेरिया बनाया गया है यहाँ पर कैटेगरी थ्री और कैटेगरी टू, बताया गया कि नेट का जो एग्जाम का नंबर होगा सत्तर प्रतिशत रिटर्न एग्जाम का माना जाएगा और तीस प्रतिशत वेटेज इंटरव्यू का दिया गया है, ठीक है, जिसको कि वाइवा भी कह सकते हैं। तो जेआरएफ के लिए देख रहे हैं कि सीधे इंटरव्यू की बात की गई है और फिर तीस नंबर का आ, हो सकता है कि इंटरव्यू हो, लेकिन कैटेगरी टू और कैटेगरी थ्री के लिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि रिटर्न एग्जाम का सत्तर प्रतिशत और तीस प्रतिशत इंटरव्यू का वेटेज दिया जाएगा, इसके बाद मेरिट बनेगी, ठीक है। और आगे बताया गया कि जो भी विद्यार्थी पीएचडी में एडमिशन लेना चाहते हैं और नेट में कैटेगरी टू और कैटेगरी थ्री में उन्होंने एग्जाम दिया और उनका रिजल्ट आया तो एक वर्ष तक validity रहेगी, एक वर्ष तक उस प्रमाण पत्र की validity रहेगी। एक वर्ष के अंतर्गत आपको ले लेना है कहीं ना कहीं पीएचडी में एडमिशन, ठीक है। ये चीज़ें यहाँ पर बताई गई। इसके बाद हम देखते हैं कि जो भी ये फॉर्म निकला हुआ है जेआरएफ के लिए तो है ही, इसके अतिरिक्त और भी स्कॉलरशिप है, कई फेलोशिप यहाँ पर है, जिसमें कि N F S C national fellowship for schedule caste students के तहत पर मिलती है। इसके बाद है अदर बैकवर्ड क्लासेज के लिए भी स्कॉलरशिप है, फिर person with disability PWD के लिए भी अलग स्कॉलरशिप है। तो दो तीन तरीके की स्कॉलरशिप आप यहाँ पर देख रहे हैं, बल्कि मैं देखूँ तो तीन तरीके की स्कॉलरशिप है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं नीचे में और महत्वपूर्ण पॉइंट दिया गया है कि यहाँ पर देखिए बताया गया कि ऐसे कैंडिडेट जो पीएचडी एडमिशन के लिए, केवल पीएचडी एडमिशन के लिए क्वालिफाई किए गए हैं और उनकी मास्टर डिग्री या फिर उससे रिलेटेड जो भी डिग्री है, एक साल के अंदर अंदर नेट के रिजल्ट के एक साल के अंदर अंदर, जब से नेट का रिजल्ट निकला हुआ है उससे एक साल के अंदर उनके सारे जो भी एलिजिबिलिटी है कंप्लीट होनी चाहिए, चाहे वो परसेंटेज ऑफ मार्क्स हो, चाहे जो भी क्राइटेरिया, खासतौर से परसेंटेज, ठीक है। अगर ये नहीं करते हैं तो वो डिस्क्वालीफाई माने जाएंगे, ठीक। इसके बाद जैसा कि आप लोग पूछ रहे थे कि इस फॉर्म को हम कब से अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर बताया गया है कि जब आप फॉर्म अप्लाई करें तो उसके दो साल के अंदर में ना, within two years from the date of NET result with required percentage of marks आपको ला देना है। यानी कि मान लीजिए आप इस समय एमए में एडमिशन लिए हुए हैं और आपके विश्वविद्यालय का जो भी सेशन है वो एकदम अच्छे से चल रहा है, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। फर्स्ट सेमेस्टर में है तो भी भर सकते हैं, सेकेंड में है तो भी, थर्ड में है, फोर्थ में है, जिसमें भी है भर सकते हैं। लेकिन दो साल के अंदर अंदर आपके पास वो प्रमाण पत्र आ जाना चाहिए। मान लीजिए जून 2024 का आप एग्जाम दे रहे हैं, ठीक, और इसका रिजल्ट आ गया जुलाई में, तो जुलाई 2026 तक बल्कि आपके पास एमए की डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पर इस चीज़ को आपको समझ लेना है कि मान लीजिए जून 2024 में आप बैठ रहे हैं, ठीक, और दो साल इसमें आप जोड़ लीजिए, यानी कि जून दो हज़ार तक आपके पास एमए का प्रमाण पत्र होना चाहिए, तब मान लीजिए कि आप इस परीक्षा में वैलिड है। बाकी नहीं तो क्या हो जाएगा, डिस्क्वालीफाइड कर दिए जाएंगे अगर दो से अधिक समय लग जाता है आपके प्रमाण पत्र लाने में, या फिर जो भी इसकी क्राइटेरिया थी कि पचपन प्रतिशत ये सब होना चाहिए, आप नहीं ला पाए, ठीक है, क्वालिफाई तो कर गए लेकिन आप पचपन परसेंट या फिर जो कैटेगरी में छूट दी गई थी पचास परसेंट उतना नहीं ला पाए तो फिर डिस्क्वालीफाई माने जाएंगे। तो एक अंतर आपको ध्यान में रखना कि अगर जब आप पीएचडी के लिए जा रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि आ, एक साल की वहां पर validity है, ठीक। लेकिन अगर आप आ, फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं और एमए में है, ठीक है, तो एमए आपका रिजल्ट्स के आने के बाद मतलब दो साल में पूरा कंप्लीट होना हो जाना चाहिए हर हालत में। तो यानी कि आप एमए फर्स्ट सेमेस्टर से इस फॉर्म को भर सकते हैं, सेकंड में भी भर सकते हैं, थर्ड में भी, फोर्थ में भी। जब भी आपको लगे कि आपकी तैयारी ठीक चल रही है आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। आगे बात करते हैं जो फोर ईयर प्रोग्राम चल रहा है, जिसको कि हम सीबीसीएस पाठ्यक्रम भी कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बताया गया कि वो भी विद्यार्थी इस फॉर्म को भर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर क्राइटेरिया चेंज कर दी गई है। क्राइटेरिया क्या चेंज की गई है कि आपका कम से कम पचहत्तर प्रतिशत होना चाहिए। जहां एमए में पचपन प्रतिशत कहा जा रहा था, वहीं fourth year programme bachelor degree में आपका पचहत्तर परसेंट मिनिमम नंबर होना चाहिए, ठीक है। और थोड़ा सा रिलैक्सेशन दिया हुआ है कैटेगरी वाइज, तो पाँच परसेंट का दिया हुआ है, तो मतलब कि सत्तर यहाँ पर कैटेगरी वाइज जो भी विद्यार्थी उनको लेना है, S C S T O B C के लिए, ठीक है, या फिर ई डब्ल्यू एस को यहाँ पर भी छूट दिया गया है, तो वो सत्तर परसेंट, लेकिन ये फोर ईयर प्रोग्राम के लिए है। तो आप देखेंगे कि फोर ईयर प्रोग्राम किन किन विश्वविद्यालयों में है, अब धीरे धीरे नई शिक्षा नीति के तहत इसको लागू किया जा रहा है, ठीक है। तो वो सारे बच्चे अगर फोर्थ ईयर में चले गए होंगे, उनका परसेंटेज सेवेंटी फाइव परसेंट होगा, तो वो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। ये यहाँ, यहाँ पर UGC रेगुलेशन 2022 के तहत ये सारी चीज़ें की गई हैं। और वो न सिर्फ एग्जाम दे सकते हैं बल्कि पीएचडी में भी वो इसके लिए एलिजिबल है। Will be eligible for the award of JRF and for admission to the PhD, उसके लिए भी ये है, ठीक है ना। और इसके बाद आ, आ, लेकिन वो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। यहाँ पर the candidate qualifying the NET based on four year under graduate degree will not be eligible for appointment as assistant professor. Qualify तो कर सकते हैं लेकिन आपको इसके लिए पीजी तो करना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन मौका यहाँ पर मिल रहा है। और यहाँ पर चीज़ें सारी बताई गई हैं और ये भी कहा गया कि चाहे तो वो बच्चे पीएचडी में अपना एडमिशन ले सकते हैं जो चार वर्षीय, ये एक तरीके से नया है यहाँ पर प्रोग्राम। तो इसको लेकर मैं बोल रहा था कि न्यूज़ में आया हुआ था लेकिन इसमें दिया गया है, तो मैं बाद में इसको देखा तो मुझे लगा कि आपसे चर्चा कर दूं कि नहीं ये बात सही है। देखिए इसको बनाने का मेरा उद्देश्य ये था कि कम से कम आप जान जाएं कि आप फॉर्म कब भर सकते हैं। अगर आप एमए कर रहे हैं तो शुरुआत से इसके फॉर्म को भर सकते हैं, और अगर आप four year bachelor degree programme में हैं तो आप लास्ट में पचहत्तर परसेंट अगर आपका चौथे से चौथे ईयर में आ चुका है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, लेकिन असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल नहीं होंगे, आप पीएचडी में एडमिशन ले सकते हैं। तो ये यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कोई एक आईडी कार्ड होगा, उसका यहाँ पर एंट्री करना पड़ेगा, फिर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। इसके बाद पूरा आपका यहाँ पर पर्सनल डिटेल मांगा जाएगा कि कैंडिडेट का नाम क्या है, पिताजी का नाम क्या है, माताजी का नाम क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है। इन सभी चीज़ों को आपको बहुत ही ध्यान से भरने की ज़रूरत है। इसके बाद ईमेल एड्रेस, फिर उसको कंफर्म करना है, फिर मेल फीमेल को भी ध्यान से भरना है, ठीक है। जल्दीबाजी में कई बार कैफ़े वाले गलत भी कर देते हैं। मोबाइल नंबर को ध्यान में रखना है, फिर कंफर्म करना है। अल्टरनेट मोबाइल नंबर एक देना है आपको, आप अपने किसी फैमिली मेम्बर का दे सकते हैं, या फिर अगर आप अगर दो मोबाइल नंबर यूज करते होंगे तो कोई एक दे सकते हैं। इसके बाद आपका आइडेंटिफिकेशन क्या है उसको आप दे सकते हैं, जो भी आपके प्रमाण पत्र में दिखाई पड़ जाए, खासकर जो आईडी कार्ड जिसको कर सकते हैं। फिर इसको वेरीफाई करेंगे, फिर इसके बाद यहाँ पर अपना एड्रेस भरेंगे, ठीक है, आप किस स्टेट में है, कौन सी डिस्ट्रिक्ट है, पिन कोड क्या है, इन सारी चीज़ों को अच्छे से आप भरेंगे समझ के, ठीक। इसके बाद देखिए यहाँ पर बनाने वाले ने भी काफ़ी खास ध्यान दिया है, अयोध्या डिस्ट्रिक्ट को रखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है, उत्तर प्रदेश का ही उदाहरण दिया है, यानी कि जो भी पेपर या फिर इस एनटीए से जुड़े हुए हैं वो सबका संबंध यूपी से लग रहा है, ऐसा मुझे लग रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो परमानेंट और लोकल दोनों को कई बार हम सेम कर देते हैं, ठीक है, तो भरना है ऐसे, जो पुराने लोग होंगे वो अच्छे से जाने होंगे नए वालों के लिए। फिर आपको पासवर्ड बनाना है, यहाँ पर पासवर्ड मतलब अच्छा सा जो कि आपको याद रहे, ठीक है, इन सबको भरेंगे। इसके बाद यहाँ पर सिक्योरिटी पिन दिया गया, इसको भरेंगे, सबमिट करने पर आगे ये बढ़ जाएगा। इसके बाद जो कुछ आप डिटेल दिए रहेंगे, डिटेल पूरा आ जाएगा, आपको एक बार ध्यान से देख लेना है कि हमने जो कुछ भरा था एकदम सही भरा है कि नहीं, और यहाँ पर उसको टिक भी करना है कि हाँ भाई इसको ऐसे ऐसे आ, मेरा जो है वो सही है एकदम। फिर से आपके ईमेल पे कोई ओटीपी जाएगा, फिर ओटीपी आप देखेंगे, इसको करके फिर वेरीफाई कर लेंगे। फिर इसके बाद आपको मिल जाएगा एप्लीकेशन नंबर, आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा, और फिर पासवर्ड जो आप बनाए रहेंगे वो रहेगा। फिर इसको करके लॉगिन करेंगे। इसके बाद फॉर्म का प्रोसेस आगे बढ़ेगा। फॉर्म फिर आपका दिखाया जाएगा registration, application form, fee payment क्या है, इसको करेंगे। इसके बाद फॉर्म को कंप्लीट करेंगे। तो कुछ जानकारियां जो ऑलरेडी आप पहले भी भरे रहेंगे वो सब रहेगा ही, कुछ कुछ इसमें नया करना है और फिर उसको आगे बढ़ाते जाना है, ठीक है। फिर पूरा आप अपना डिटेल देंगे, कैंडिडेट नेम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया और जेंडर हो गया, पिताजी का नाम हो गया, माताजी का नाम हो गया, राष्ट्रीयता, ठीक है, और फिर कोई आपका आइडेंटिफिकेशन पहचान हो उसके बारे में, फिर किस स्टेट में है, ये सारी चीज़ें आप अपने आराम से भरेंगे। आराम से भरना है, घबराते हुए बिल्कुल नहीं भरना है, पढ़ पढ़ कर भरना है। फिर एग्री कर देंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने के बाद फिर यहाँ पूछेगा कि आप इस परीक्षा के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो किसमें है, तो इसमें रहेगा कि आप एम ए में हैं, ठीक है। यहाँ पर जैसे लिखा है कि for, for year under graduate programme के लिए, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो और भी बहुत सारा ऑप्शन आएगा। अगर आप अपीयरिंग में हैं तो अपीयरिंग लिखेंगे, पास गए तो पास लिखेंगे, ठीक है। फिर प्रोग्राम का जो भी जिसमें आप कर रहे हैं उस, उसका नाम लिखेंगे। फिर इसके बाद किस देश से भर रहे हैं, इंडिया का ही इसमें आपको भरना है। फिर यूनिवर्सिटी, अगर जिस यूनिवर्सिटी से पढ़ रहे हैं आप उस यूनिवर्सिटी का नाम भरना है और कितने नंबर पाए हैं सब। अगर पास हो गए हैं तो ठीक है, आना नहीं तो अपीयरिंग भरेंगे तो ये सब आएगा ही नहीं, ठीक है। और बाकी चीज़ें यहाँ पर कंप्लीट कर देना है। कंप्लीट करने के बाद फिर आपको एग्री करके आगे बढ़ जाना है। फिर यहाँ पर पूछ रहा है कि पीएचडी डिटेल्स, तो पूछ रहा है कि क्या आप पीएचडी में एडमिशन पहले ले चुके हैं, अगर लिए हैं तो एस करेंगे, नहीं लिए हैं तो नो करेंगे। फिर इसके बाद यहाँ पर पूछा गया कि सन उन्नीस सौ इक्यानवे के पहले से आप हैं कि बाद के हैं, ठीक है, तो आप लिखेंगे कि हम बाद के हैं, इसको आप कर देंगे। फिर इसके बाद रिसर्च के लिए और, और भी चीज़ें इसमें कि आप मतलब कि आ, किसी आ, आप जो भी पीजी डिग्री ले रहे हैं उसका मतलब whether you process research experience in the subject after completion of PG, तो इसमें नो भरना है। फिर इसके बाद एक सर्विसमैन अगर आप हैं तो एस भर देना है, ठीक है। जो है आप उसी को भरना है, पूरा पढ़ पढ़ कर भरना है। फिर सेंटर का चॉइस करते समय बड़ा ही ध्यान रखना है। यहाँ पर देखिए आया हुआ है, तीन चीज़ों के लिए है, असिस्टेंट प्रोफेसर, जेआरएफ और पीएचडी। ऐसे ही फॉर्म जब भरने जाएंगे तो ये सब आएगा, तो आपको क्लिक करना है यहाँ पर। तो ज़्यादातर बच्चे आ, मुझे लग रहा है कि इस पर क्लिक करेंगे और फिर धीरे धीरे असिस्टेंट प्रोफेसर और पीएचडी के लिए, ठीक है ना। तो आपको देख लेना है कि किसमें आप जाना चाह रहे हैं। फिर इसके बाद सेंटर का चॉइस करना है, तो आप अपने जो भी कंफर्ट जोन वाला सेंटर है उसमें आ, कम से कम कितने सेंटर का चॉइस आ रहा है, चार सेंटर का चॉइस यहाँ पर है, ठीक है। तो जिसमें पहला दूसरा तीसरा भरेंगे वही आपका सेंटर आएगा। फिर एग्री करके आगे बढ़ जाएंगे। फिर आपको फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना होगा, ठीक है। और मैंने बताया था कि 10 से लेकर 200 केबी के बीच में है, तो ये सारी चीज़ें। इसके बाद आप सब कर देंगे, फिर आपका यहाँ पर डिटेल आएगा, उसका आप एक बार रिव्यू करेंगे। सब कुछ करने के बाद आप इस फॉर्म को क्या करेंगे, एक बार चेक कर लेंगे। इसके बाद आपको फी जमा करेंगे, फी जमा करेंगे, फीस के बारे में हमने पहले बता दिया है। इसके बाद सब कुछ करने के बाद आप का फीस जमा हो जाएगा। फीस जमा होने के बाद यहाँ पर दिखाएगा कि पेमेंट स्टेटस क्या है, सक्सेसफुल दिखाएगा और फिर स्टेटस सक्सेस, फिर आप अपना फॉर्म डाउनलोड कर लेंगे। ऐसा ही फॉर्म आएगा और उसको डाउनलोड कर लेंगे जून 2024 के नाम से और पूरा आपका प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। तो हमने इसमें जो मेन की पॉइंट्स हैं उनके बारे में भी चर्चा कर ली और फॉर्म को कैसे भरना है उसके बारे में भी मोटे तौर पर बातचीत कर ली है और आप मेंटली तैयार होकर इस फॉर्म को भरेंगे और फिर तैयारी में लग जाएंगे। तो मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।